हैलो प्रेंट्स आज जीस मुवी को हम कवर करने वाले हैं और एक हट के टॉपिक पे बैस्टे एक वेल सेटल फैमिली के घर में अच्छानक से उनके बच्चे मुरने लगते हैं और इन सब का शक उनी के फैमिली मेंबर्स पे होने लगता हैं जिसके बाद उसी पूरी परिव कुणी का क्या मकसद हो सकता है या फिर कुणी अपना शातिर दिमाग लगा के अपने आपको बचाने में सपल होता है जाने के लिए इस वीडियो को एन तक देक कर लाइक जरूर करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज मुझे सपोर्ट करे तो चलिए अब बढ़त आपोने के आमीत और अजय इनके संग रही होती है छोटा बेटा अजय बैचलर होता है मगर उसकी गल्फ्रेंड हीना कमी कमी घर आती रहेती है वहीजी बड़ा बेटा आमीत शादी शुदा होता है अमीत की बीवी भावना और उनकी तीन बेटिया स्रेया शुरूती स्नेहा और एक बेटा मलार एपी वहां रहे रहे होते हैं बैरेट हाउस के पड़ोसी में अन्टोनी नाम का एक आदमी अपनी बीवी सेप सोफिया और बेटा रोशन इनके संग रह रहा होता हैं दिवाली को बैरेट हाउस में सभी परिवार वाले कापी खुशी से मरा रहे होते हैं इसी बीच अजय और हीना एक दूसरे से इशारो इशारो में फ्लट करते हुए एक घर के रूम में चले जाते हैं इसके बाद ओ दोनों वहाँ थोड़ी मस्ती करी रहे होते हैं कि तब ही वहाँ अजय की बड़ी भधिजी स्रेया आती हैं और उसके संग हाइड एंड सी खिलने के जीत करने लगती हैं अजय उसे तुम चूप जाओ में डूरने आता हूँ ऐसा बोलकर फिर से ही नामें खो जाता हैं बिचारी स्रेया गर के बाहर चुप कर वेट कर रही होती हैं मगर चाचु आते ही नहीं इसके बाद वहाँ से कई लोगों कैंडल्स को लेकर जाते हुए उन लोगों के साथ और भी उस ग्रूप में कैंडल लेकर शामिल हो जाती हैं वहां के ग्रेव यार्ड में जाकर उस समी लोग अपने अपने परिवार वालों के आत्मा के शांति के लिए प्रे करने लगते हैं स्रेया को फिर याद आता है कि उससे तो चूप ना ही फिर उनके पड़ोस एंटो देता है उधर बैरट हाउस में स्रेया को जब उसकी माँ खोजने लगती है तब मुझ कहा दिखती नहीं गर में सब उसे ढूरने लगते हैं अमित भाउना पे गुस्सा होकर उसे ढूरने घर के बाहर चला जाता ही मगर उसे कुछ हासिल नहीं होता पूरी राद चिंता में बैरट फैमिली को अगले दिन वहां के पादर डर कर स्रेया की लाश ग्रेव यार्ड में पड़ी है यह बाद बताते हैं इसके बाद अमित भाउना और मलार वहां पहुचते हैं अपने बैटी को ऐसे हालत में देखकर भाउना तूट जाती है और उस स्रेया को गले लगा क पर जमों घर आते हैं तब वो अमित को बाड़ी को किसके परिविशन से आपने घर लाया इसा सवाल करते हैं तब अमित उन्हें भाउना कापी इमोशनल हो चुकी है और उसने ऐसा किया एब दात ही भाउना तो पूलिस को बाड़ी देने को ही राजी नहीं थी क्योंकि उस से लगता था स्रिया कुछ वक्त में उठकर उससे बाते करेगी इसके बाद पूलिस जैसे दिसे स्रिया के बाड़ी को पोस्टमाटम करने ले जाती है अमित को किसी पे शोक होने के बारे में पूछने पर उपड़ोसी एंटोनी का नाम लेता ही क्योंकि उसके चहिते पपी को हमारे बेटे मलाने माराता और इस बात से एंटोनी कापिंगू साता यह बात तो बताता ही मगर पूलिस इस बात को इतना इंपॉर्टस नहीं देती इसी बीच अजय घर लटता है और पूलिस को दैकर वो वही चुप जाता है और फिर से आये रास्ते लट जाता है इस ब पूरेवयाड में जाकर फादर से पूछने पर रात में यहीं एंटोनी से कुछ बात कर रही थी ऐसा हो बताते हैं जिसके बाद अजय का शक और फादर का एब बयान इसके अधार पर वह एंटोनी को वहां उठा कर लाते हैं एंटोनी मर्डर के बात से इंकाल करता है और स् पिरो अजय और अमित में कुछ दिनों पहले घर के बटवारे को लेकर जगडा मी हुआ था इब बात भी बताता है इसके बाद पूलिस अजय को भी उठा कर वहां लाती है मगर उसकी गौल पेंड ही ना मी वहां आकर अजय पूरी रात मेरे साथ मेरे घरी था इब बता कर उसे वहां से अपने साथ लेकर आती है इसके बाद पूलिस अंटोने से पूछ ताच और दूसरों सबुतों में जुट जाती है बैरोट हाउस में सभी कापी दुखी होते है इसे बीच अमित और बावना इनमें बच्चों को लेकर जगडा होता है अमित सिर्फ मनलार को पसंद करता था और उसको बेटियों से प्यार नहीं इस बात को लेकर भावना नाराज होती है बात को नबढ़ानी की सोच कर अमित मनलार को लेकर सोने चला जाता है दरसल अमित एक टैक्सी ड्राइवर होता है और उसे अपने बीवी भावना और पडोसी अन्टोनी इनका अपेर है इस शोख होता रहता है क्योंकि ओ दोनों कॉलिज से एक दुसरे के दोस्त थे ए बेटिया अन्टोनी की ही है ए अमित हमेशा जगड़े में बोलता भी था अगले दिन बैरेट हाउस में एक नया शोकिंग इंसिडेंट अगड़ता है स्रूती स्टेप से गीर कर मर जाती है उसके बोड़ी को देखकर भावना को बड़ा मेंटल शोक लगता है और उने के बडले हसने लगती है इसी बीच और उपर के खिड़की में अजय को देखती है उस वक्त घर पर अजय, बावना, मलार और सुरूती ही है थे सारा शक अजय पे आता है और इसके बाद पूलीस अजय को कस्टिटी में लेकर अच्छे से उसे इंटरोगेट करने लग थी मगर और खून की बाद से साब इनकर करता है कुछ दिनों बाद मलार अपनी छोटी सिस्टर स्निया के साथ खेल रहा होता है खेलते खेलते और उसे पाणी के ड्रम में डुबाने लगता है ये नजारा वही से गुजरते हुए अमित देख लेता है उसने आओ को बचा लेता है और मलार को डाटने लगता है मलार मैं तो सिर्व उसे नेला रहाता ये बताता है ये जवाब सुनकर अमित इस गटना को हलके में ले लेता है और घर में किसी के साथ से शेर नहीं करता लेकिन इसके बादो मलार पर नजर बनाये रखता है उसे मलार का बरता थोड़ा अजिव होने के शंका आती है कुछ दिनों बाद अन्टोनी अपने पूरे परिवासंग बैरट हाउस अपना कंडोलेस देने आते है तब मलार रोशंग के साथ घर में खेलने लगता है इसी बीच अमित उस पर चुपके से नजर भी रखता है और एक समय पर ओ ये देखता है कि मलार रोशंग पर वहाँ पड़े एक चाको से वार करने जा रहा है ये देखकर ओ मलार को पकड़ कर दुसे रूम में बंद कर देता है फिर रोशंग को अन्टोनी को सौब देता है उन लोगों के जाने के बाद जब मलार को उस हरकत के बारे में पूछता है तब बोलता है कि ओ मेरे संग खेलने रहाता इसलिए में उसे मार रहाता ये सुनकर अमित हैरान होता ही मलार का क्या करना ये उसे समझ में नहीं आता इसके बाद वो घर से सपनों किली चीजे चुपा देता है वो ज़्यादा तर मलार को अपने साथ ही रखने लगाता है उसके लिए वो कुछ दिनों तक कोई टूर का भी काम भी नहीं लेता है इसके बाद वो घर से सपनों किली चीजे चुपा देता है वो ज़्यादा तर मलार को अपने साथ ही रखने लगाता उसके लिए वो कुछ दिनों तक कोई टूर का काम भी नहीं लेता है मलार के दिमा को दूसरी बातों में उलजाने के लिए वो उसे तबला बचाने में बीजी कर देता है वो उसे दिन भर तबला बचाने मिटाता है घर वाले भी अमीत की इस हरकस से नाकुष होते है मगर वो किसी को कुछ नहीं बताता और मनलार को उसे में बीजी रखता है एक रोज अमित को अपने घर पर पड़ो से चीक सुनाए देती है सोपियां की ओचीक होती है दरसल सोपियां अपने बेटे को मैगी बना कर जब देने जाती है तब वो घर में किधर भी दिखाई नहीं देता इसके बाद बात्रूम के ड्रम में उसे किसी ने मार कर फेका और देखती है चीक सुनने के तुरंद बाद अमित अपने बेटे को डूनता है वो उसे पूछता है क्या तुम एंटोनी के घर गए थे जिस पर उशुरुवात में ना बोलता है मगर अमित के चिल्लाने पर उस सब सच सच बता देता है कि मैंने रोशंग को पटक कर ड्रम में फेक दिया इस सुनकर अमित के पेरो तले जमिन फिसल जाती है वो मलार से चिटकर अपाने के लिए उसे फासे लगा कर मारने की भी कोशिश करता है मगर उससे एस सब हो नहीं पाता अगले दिन पूलिस अंटोनी के बयार पर अमित को अरेस्ट करने गोराती है एंटोनिक लगता है कि अमित ने स्रेया के मर्डर का बनला लेनी की ठान कर मेरे बेट को मारा है मगर नचाते हुए भी तब अमित पुलिस को मलार का सच बता देता है जो सुनकर गरवाल अंसंग पुलिस भी शौक होती है जब पुलिस मलार से प्यार से पेश आते हुए पूछताज करती है तब मलार भी पुलिस के सामने उसने स्रूती, स्रेया और रोशन को गुसे की वज़ों से केसे मारा एं बता देता ही इसके बाद मलार की उम्र अनुसार उसे जूनवेली रिमान हो में बेल जादाता है डॉक्टर उसे वहां के बच्चे से दोस्ती गोरने भेशते हैं उस लड़के संग मलार काभी अच्चे से रने लगता है वह बच्चा रोही शेट्टी का पैन था उसने अपने पड़ोस्यों की कार्स को हवा में फटा के फेक कर उड़ाया था जिस वज़ा से ओ यहां है ऐसा हो मलार को बताता है एक रोज वहां की वार्ड़ स्वेटर बनाने की स्टीक गायप है एक बात नोटिस करती है उसे लगता है कही मलार ने उस दूसरे लड़के को मारने के लिए तो उसे नहीं लिया ना इसलिए जब वो उसके रूम को चेक करती है तब उसे उस टीक का फ्लावर मलार ने बनाया है एग बातों देखती है और नारायन को बता देती है जब नारायन मलार से तुमने क्यों चुरायाई पूछते है तब वो कुछ भी नहीं बताता इसे बीच डॉक्टर देखते हैं कि मलार ने अपने पीट पर उस टीक के जग्म कर लिये है एग बात देकर ओह इरान होते है और उसके रूम में सिसिटिव लगाने बोलते है एक रोज जब अमित अपने बेटे से मिल नहीं वहाँ आता है तब मलार अपने पापा से कुछ अजीब है और कापी 75 8 म बताते है जिसकी वज़ें से मनलार के रूम में और कुछ के पेपर अलकरस रखे जाते हैं इसके जर्य कुछ ड्रॉ演 बनाता ही और उन्हें देखता रहता है इस बात को डॉक्टर वंदना कैमेरा से देख रही होती है कुछ वक्त बाद उन ड्राइंग को डसमीर में डाल कर मलार वहां से निकल जाता है जब डॉक्टर वंदना उन स्केचेज को चेक करती है तो उसमें एक छोटा बच्चा लड़कियों को मार रहा होता है और एक आदमी पास खड़े होके एक देख रहा होता है यह सब दिखता है यह बाद पुलिस को दिखा कर ओ बोलते हैं कि मलार को शायद एक हरकत करने को ही आदमी बोल रहा ही इसके बाद जब पूलिस चान बिन करती है तब उन्हें एक बात पता चलती है कि अमीद और भावना क के बीच अपेर है और बेटिया ऐंटोनी की है एसा अमीत को लगता था अमीत के पिटाजी और एंटोनी के पिताजी दोस्थ तै करजे के चकर में अमीत के पिताजी ने बैरट हाउस पूलिस को भी यह लगने लगता है कि बच्ची को टॉर्चर कर उसके हाथो शायद अमीद यह सब करवा रहा होगा इसलिए ओ अमीद को पकड़ लेते हैं और मल्लार को छोड़ देते हैं लेकिन एक दिम मल्लार अपनी छोटी बहन स्नेहा को जब आंगन में लेकर घूम रहा ह होता ही तब उसकी मां ऊपर कपड़े सुखा रहे होती है इसी पीच महां के एक हुए में उसनेहां को अच्छानक से फेंग देता है इन नजारा देखकर भावना कापी शौक हो जाती है पुलिस को सब हगिकत बताने पर अमीद को छोड़ देते हैं और मल्लार को फिर से किसी को नुकसां पहुंच रहा हूं एक फिलिंग भी नहीं होती डॉक्टर की माने तो शायद अमीद और भावना के रोज के जगड़ों की वजह से मल्लार की एह हालत हुई होगी और अब उसे ठीक होने में कापी लंबा समय लग सकता है इसके बाद अमीद अपने पूरे परिवासां बैरोट हाउस को हमेशा करे छोड़ देता है अपने पत्नी भावना से सौरी बोलकर और दोनों तीन बेटियों को गोड लेते हैं और उनका नाम सुरूती स्रेया और स्नेया रखते हैं मल्लार का आगे क्या होता है इस बारे में स्टोरी में कोही जिक्र नहीं है फिल्म तो कापी अच्ची है इसमें क्रेट किया गया सोस में समय डरा तो देता है मगर हमें सोचने पे भी मजबूर कर देता है कि क्या हमारे बिहेविर की वजर से ही हम हमारे अपनों को मेंटली डिस्टप कर देते हैं लाइप में शान्तिय और विश्वास का होना भी पैस से ज्यादा जरूरी है यह बात हमें इस कार्ण से सीखने मिलती है तो चलिए इसी नोट के साथ अपलेती हूं आप से विदा गुडबाए